देश में करोना टेका कर इंका सौंवार को 24 दिन रहा सौंवार शाम 6 बजे तक 60 लाग से जादा लोगों को वैक्सिन लगाई गई है इन में से कुल 4,1 लाग स्वास्ते कर्मी शामिल है वहीं दो फारवरी से स्वास्ते मंत्राले ने फ्रेंट लाइन करमचारियों को भी वैक्सिन लगाने की शुरुवात की और इनकी संख्या 6 लाग है केंद्रिय स्वास्ते मंत्राले के तरिक्ट सची वो मनोहर अगनानी जानकारी देते हुए बताया कि टीका लगने के बाद अब तक 23 लोगों की मात हुई है लेकिन इन मातों का प्रमुकारण वैक्सिन नहीं है आज दिन आंक तक शाम छे वजे तक के जो प्रावधानिक आंकडे हैं उसके अनुसार सारे देश में 60,35,360 लोगों को कोविट का टीका लगाया गया है और कोई भी प्रकरण सीरियस अथवा सीवियर एवाई अथवा म्रत्यू का वैक्सिनेशन के साथ अभी तक जोड़ा नेगल कोई एवाई गया है अईुट्वर चिनेशन के सबाठाइट इसाथ इस वेजियर अट्ऑर इज यह खिनेशन आपनान शेविट ने कोई ने पहिट सुट्स आफितल नेटं तब अट सा फोर आफ एफ बिवट इस सबीन ते स्ट आफ जुट्यर फिर फिन शीएपिल आज दिनांग तक टिका करण के प्रश्चाथ 23 मृत्यू प्रकाश में आई हैं जो दशामलव शूनिय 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 चार प्रतिशत है कुल टिका करण का स्वास्तिमित्र आने ने कहा कि सबसे तेज क्रोणा टिका लगाने के मावल में भारत पूरे विश्व में अब भी नंबर वन बना हुआ है भारत नहीं है उपलब थी महज 24 दिनों में हासिल किया वहीं संयुक्ति राज अमेरिका को कुल 26 दिन लगे जबकि ब्रिटेन ने इस 24 दिनों में हासिल किया वहीं से बजे तक कि जो प्रावधानिक आंक्रे हैं उसके अनुसार हमने सारे देश में 60,35,660 लोगों को कोविट का टिका लगाया है और हेल्थ के वर्कर्स जो वैक्सिनेट हुए हैं उनकी संख्या है 54,12,270 और दो तारीक से हमने और अन के वर्कर्स को भी वैक्सिनेशन शुरू किया है उनकी संख्या है 6,23,390 और देश So, the today's highlight up to 6 p.m. is total vaccinations done are 60,35,660 Out of which health care workers are 54,12,270 and the frontline workers other than the health care workers which we started on 2nd February as 6,23,390. So with this, in last 24 days, we have done 6 million. We are the fastest country to reach 6 million vaccination target. USA did it in 26 days and UK in 46 days. 60,000,000. का लक्षे पराप्त करके 24 दिन में हमने यह अपलबदी हासिल की है जो सबसे तेज रफतार है. वहीं पिचल 24 घंटे में 29 वर्ष यह महिला की मौत की सूचना मिली है. अगनानी ने कहा कि तीका करन के करन अब तक कुल 29 लोगों की आस्पताल में भरती हुए हैं और इनमें से 19 को छूटी दे दी गई है जब कि एक काईला चल रहा है